नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचे दोस्तों पस्तित हूं आप सभी की सिवा में एक ब्यादी महतोपून जानकारी को लेकर के जिहां रात को सोते वक्त भूनी हुई दो लोंग खाने से जो होगा आपने कफी सपने में नहीं सोचा होगा ये है आज का हमारा ऐसे भी कम ही ध्यान दे पाते हैं जिससे हमारा स्वास्त काफी कमजोर रहता है या हमें कई प्रकार की बिमारियां होती रहती हैं जिसके लिए हम कई प्रकार की दवाओं का सेवन भी करते हैं जिससे हमें आर्थिक नुकसान काफी होता है लोंग तो आप सभी ने देखी हो अगर आप वह उपाई करते हैं तो आपको काफी समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा अगर आप रात को सोते वक्त दो या तिन लोंग अंगारों पर सेख कर अर्थात भून कर खाएंगे तो इससे आपको काफी फायदा होगा ध्यान रहे जादा देर अंगारे पर रखने स यह जल जाएगी एवं इसके ओशर्धियगून खत्म हो जाएंगे नश्ट हो जाएंगे असली लोंग की सबसे पहले पहचान जालनेते हैं दुकानधार बेचने वाले लोंग में तेल निकला हुआ लोंग मिला देते हैं अगर लोंग में जुर्यां पड़ी हो तो समझें क यह तेल निकाली हुई लोंग है उसे ना खरीदें लोंग से बहुत सी प्राकृतिक और शधियां बनती हैं आज हम आपको बताएंगे कि एक लोंग कितना कमाल का होता है आए जानते हैं लोंग के फायदों के बारे में रात को लोंग से होने वाले साथ फायदे श्वसं संक आपका पास के एक टुकडे की सहायता से थोड़ा सा लोंग का तेल या भूना हुआ लोंग का चुन पीडा दायक दात या अपने मसुड़ों पर लगा कर दर्द को कम कर सकते हैं इसके आलाबा यह संक्रमर को ही कम करेगा सुजन को ये कम करता है पीडा दायक मांस बेश्यो की मालिश के लिए लॉंग तेल का उप्योग करें इससे आपको जल्द ही आराम हो जाएगा घावो का इलाज करें लॉंग बहुत तिब्र होता है घाव के इलाज के लिए जैतून के तेल में थोड़ा सा लॉंग का तेल मिला कर घाव पर लगाएं यह घाव को ठीक करने में परेशान कर सकता है खासी जुकाम जिहां अगर आप इस प्रकार इसका सेवन करते हैं तो आपको कभी भी खासी जुकाम जैसी तकलीफ नहीं होगी साथ ही अगर आपको सर्दी जुकाम है तो भी आप इसका सेवन कर सकते हैं क्योंकि इसके अंदर इजिनाल नामक पदार्थ प बिमारी है तो इस प्रकार लॉंग का सेवन करने से यह पूनतया ठीक हो जाएगी पेट में दर्द अगर आपके पेट में दर्द रहता है या फिर पेट में कीडों की शिकायत है तो भी आप इसका सेवन कर सकते हैं मसूडों के अंदर दर्द हो रहा हो तो अगर किसी व्यक्त में बहरहा रक्त साफ होता है जिससे आपके शरीर की सारी गंदगी खत्म हो जाती है लॉंग के आईए अन्य फायदों के बारे में भी जान लेते हैं पाचन क्रिया का खराब होना लॉंग 10 ग्राम सोठ 10 ग्राम काली मिर्च 10 ग्राम पीपल 10 ग्राम अजवायन 10 ग्राम इन सब को मिला कर अच्छी तरह पीस कर इसमें एक राम सेंधा नमक मिला करके रख लीजिए इस मिश्रन को एक स्टील के बरतन में रखकर उपर से निम्बू का रस डाल दीजिए जब यह सक्त हो जाए पांच पांच ग्राम इन सभी को कूट करके पीस लें और घीगवार के रस में मिला करके चने के आकार के बराबर की गोलियां बना कर चाया में सुखा लें उसके बाद एक एक गोली सुबह शाम लेने से गठिया का रोग नश्ट हो जाता है चक्कर अगर आपको आ रहा है त साइटीका में लोंग के तेल से पैरो पर मारिश करने से साइटीका का दर्द खत्म हो जाता है टॉंसिल का बढ़ना एक पांच का पत्ता दो लोंग आधा चमच मुलेथी चार दाने पीपरमेंट के एक गलास पानी में मिला करके काढ़ा बना कर पीना चाहिए टॉंसिल दमा या श्वास रोग में दो लोंग को 150 मिलीलीटर पानी में उबाले और इस पानी को थोड़ी सी मातरा में पीने से अस्थमा और श्वास का रुकना खत्म हो जाता है दांतों में अगर कीड़े लग गए हो तो कीड़े लगे दांतों के खोखल में लोंग के तेल को 50 ग्राम इन सभी को पीश कर छान कर निम्बू के रस में डाल दें सूखने पर 55 ग्राम गर्म पानी से खाना खाने के बाद खुराक के रूप में लें आपको लाव होगा अगर आपको कमर दर्द है तो लोंग के तेल की मालिश करने से कमर दर्द के अलावा अन्य अंगू का दर्द भी मिट जाता है इसके तेल के मालिश नहाने से पहले करनी चाहिए ताकि आप नहा करके फ्रेश हो सकें जिहां दोस्तों तो यह थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं को और बहद ही महतो पूर्ण जानकारी क ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों